ये भीड़ कैसे कम की जाए? जो दिमाग की जो भीड़ है, यही तो सबसे बड़ी बाधक है।
इसके लिए देखिए, एक तो ध्यान ज़रूरी है, ध्यान हमारी एनर्जीज को कंसंट्रेट करेगा और विचारों की एक नई लेयर स्टेब्लिश करना, वो हमारे जो प्रीवियस थॉट पैटर्न है उनको डिसॉल्व कर देती है। हम लोग यही कोशिश कर रहे हैं। अभी क्या है, अगर आप वही कंडीशन थॉट ही अपने अंदर घुमाते रहते हैं, चलाते रहते हैं, तो वो उसी उसमें घूमता रहता है। एक मास्टर यही करता है, आप उसकी बात सुनना शुरू करते हैं, पहले आपको अच्छी लगती है, धीरे से वो आपके अंदर एक इस तरह से एंटर करती है कि आपके पुराने सिस्टम को वो रैप्चर करना शुरू करती है और धीरे धीरे उसको एब्जॉर्ब कर लेती है। वो हमारे अंदर एक स्टिलनेस की, तो ये थॉट पैटर्न को बहुत पावरफुली चेंज कर देना भी उसका एक उपाय है। अपने थॉट से बहुत अटैचमेंट ना रखते हुए हम बस ओपननेस से सुन रहे हैं, सुन रहे हैं। आमतौर से व्यक्ति ऐसा नहीं करता। आमतौर से व्यक्ति करता है कि जो उसका ही थॉट पैटर्न है उसको वो बचा के रखे और जो बात आपके मन के माफिक कही जाए उसको आप कहें बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
इम्पोज।
अब मान लीजिए यहाँ मैं बात कर रहा हूँ, तो बात इसीलिए कर रहे हैं लविंगली, प्रेम पूर्वक, कि एक ट्रांसफॉर्मेशन आए। मुझे इससे मतलब नहीं कि आप किस विचार को मानते नहीं मानते हैं, मेरी बात मानते हैं, लेकिन अगर आपने सुनना शुरू किया धीरे धीरे वो वायरस जाएगा। तो कभी कभी इसीलिए कुछ बातें, कुछ थॉट हम ऐसे भी लाते हैं टेक्निकली जो सिस्टम को थोड़ी देर के लिए हिलाते हैं, लेकिन अगर पहले वाले उसके अंदर गए हैं तो दूसरा वाला वो चाहे ना चाहे वो अंदर चला ही जाता है। जैसे धागे में बांध, एक और छोटे धागे में बड़ा धागा, फिर और बड़ा धागा, और फिर बड़ा धागा खींच लेते हैं अंदर, और फिर पुराने सिस्टम को वो डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है। अगर इतनी ओपननेस बनी है किसी के अंदर, बहुत विरोध है तो वो समझ नहीं पाएगा किसी चीज़ को। तो डिस्कोर्सेज का पैटर्न भी बेसिकली फंडामेंटली मेडिटेटिव ही रहा है, ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। एक बार जैसे मेरे पास एक सज्जन आए थे तो बहुत मज़ा आया, तो मैं जो भी बात कहता तो वो बहुत खुश होकर सिर हिलाते, बोले बिल्कुल यही मैं भी सोच रहा था, बिल्कुल यही मैं भी सोच रहा था, आपने तो मोहर लगा दी मेरी बात पे, आपका जितना तो पहुंचा हुआ कोई नहीं। मैंने कहा अगर मैं इसके उल्टी वाली कह रहा होता तब ये क्या करता।
अब तो इसने सबसे महान का सर्टिफिकेट दे दिया और बहुत खुश हुए, बोले बिल्कुल यही आप कह रहे थे। ये वाली जो हमारी टेंडेंसी है एक्चुअल में इससे बचना चाहिए, इससे हम अपने माइंड को बचा रहे होते हैं। अब माइंड से हम इतना अटैचमेंट क्यों रखें? पहला तो ये हम कन्विंस करने, इवोल्यूशनरी थिंकिंग हमारी ये है कि माइंड एक सपोर्टिव सिस्टम है, वो सब कुछ नहीं है। यानी कि आपके पास एक कार है, आपके पास पॉसिबिलिटी और अच्छी बढ़िया कार आ सकती है, लेकिन आप उसी को बिल्कुल पकड़ के बैठे हैं हर तरह से कि नहीं इसका ये गियर देखो कितना बढ़िया है, इसकी विंडो देखो, इसका ये देखो, उसके आगे भी बहुत सारे फीचर्स वाली चीज़ें अवेलेबल है, लेकिन आप उसको छोड़ेंगे तब ना। तो अटैचमेंट माइंड से रखना देखा जाए इलॉजिकल है और कम इवोल्यूशनरी है। हमारे पास एक थॉट का सिस्टम था, वो हमारी कॉन्शियसनेस में ग्रो करवाने के लिए था, ना कि वो हमको वहीं पर स्टक रखने के लिए। तो थॉट्स को लेके हम थोड़ा प्लेफुल हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, ये भी हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ के लिए ओपन होना। तो इनर डायलॉग एक दिन बहुत आराम से बैठ जाता है। इनर डायलॉग तब तक ज़्यादा से ज़्यादा चलता है, भीड़ तब तक ज़्यादा रहती है जब तक हम अपने थॉट्स को ईंधन दिए जाते हैं, सीरियस होते हैं उनको लेके। और अगर हम ये कह दें कि थॉट केवल हमारी लाइफ क्वालिटी को बढ़ाने का एक इंस्ट्रूमेंट है, अगर वो बढ़ रही है तब तो ठीक है, नहीं बढ़ रही है छोड़ सकते हैं उनको। तो अपने थॉट्स को लेके थोड़ा नॉन सीरियस हो जाना और बड़ी भीड़ छट जाएगी। जैसे आप नॉन सीरियस होंगे तो ना तो आपको क्रिटिसिज्म से फ़र्क पड़ता है, क्योंकि क्रिटिसिज्म केवल आपके थॉट्स की होती है और किसी की क्रिटिसिज्म करने के किसी के पास कोई उपाय भी नहीं। क्या क्रिटिसिज्म करेगा कि आप ये करते हैं, ये कहते हैं, ये बोलते हैं, आप ये सोचते हैं, कहते हैं हाँ सब गलत हो सकता है। कोई तारीफ़ करता है तब भी आप थोड़ा डिटैच हैं। क्रिटिसिज्म और एप्रिसिएशन से चेहरे पैदा होते रहते हैं, तो अगर हम उससे डिटैच हो जाते हैं तो कोई चेहरा ही नहीं बनता। धीरे धीरे करके वो एक जीरो स्टेट पैदा हो जाती है।